कई लोगों ने मुझसे प्रश्न करके पूछा कि थर्ड जेंडर संतानें क्या होती हैं, क्या माता पिता की संपत्ति में थर्ड जेंडर संतान को हिस्सा मिलेगा। सभी डिटेल इस वीडियो में मिल जाएगी। इससे पहले मैं आपसे कहूंगा कि यदि मान लीजिए कोई भी कानूनी सलाह आपको चाहिए है तो callme4 एप के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। इस ऐप की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई है, अन्य सोशल मीडिया की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ पर भी आप मैसेज करके पूछ सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि थर्ड जेंडर संतान क्या होती है। तो देखिए थर्ड जेंडर संतान, देखिए एक पुत्र पुत्री, जब आप उत्तराधिकार अधिनियम पढ़ेंगे या मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता की धारा 108 पढ़ेंगे जब आप, तो वहाँ पे सबसे फर्स्ट वर्ग में लिखा है कि यदि मान लीजिए कोई भी पिता है वो एक्सपायर हो जाता है तो उसकी संपत्ति या उसके पुत्र को या उसकी अविवाहित पुत्री को या उसकी थर्ड जेंडर संतान को सबको मिलती है। तो यहाँ पे प्रश्न आता है कि थर्ड जेंडर संतान क्या है। तो देखिए एक तो हो गया बेटा, दूसरी हो गई बेटी, और बेटा बेटी से हटके कोई थर्ड जेंडर है, यानी कि बेटा हो गया पुरुष, बेटी हो गई स्त्री, और थर्ड जेंडर मान लीजिए कोई किन्नर बच्चा पैदा हुआ है, या मान लीजिए कोई गे है, या मान लीजिए अदर कोई वो उसका जेंडर है, तो ऐसी स्थिति में उसे थर्ड जेंडर माना जाता है। और उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता की धारा 108 के अनुसार यदि कोई भी भूमिधर, मान लीजिए किसी भी व्यक्ति के पास 10 बीघा, 15 बीघा, 20 बीघा, कितनी भी कोई कितनी भी खेती है, चाहे कितनी भी कम चाहे कितनी भी ज़्यादा, और वो एक्सपायर होता है, तो यदि मान लीजिए उसका एक जो है वो बेटा है, एक बेटी है और एक बेटा किन्नर है, ठीक है, तो तीनों में संपत्ति बराबर बटेगी, ठीक है। उसके बेटा बेटी थर्ड जेंडर संतान, यानी कि जो भी किन्नर या गे या मान लीजिए जो थर्ड जेंडर है उसे, उसकी विधवा को बराबर रूप से संपत्ति मिलेगी और थर्ड जेंडर का भी बराबर संपत्ति में हिस्सा होता है। यही जो है उत्तर प्रदेश की राज, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता की धारा 110 में भी यही नियम है। यदि मान लीजिए कोई स्त्री मरती है, कोई किसी व्यक्ति की माँ एक्सपायर होती है, तो माँ के पुत्र, अविवाहित पुत्री एवं थर्ड जेंडर संतान सभी को बराबर हिस्सा मिलेगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, इसलिए आप इस चैनल के बेल आइकन को जरूर दबा दें जिससे वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें।